जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों AOC यानी कि आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स में भर्ती का शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है दोस्तों। तो कौन-कौन से पोस्ट पे वैकेंसी आई है, नंबर ऑफ पोस्ट कितने हैं, क्या क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है दोस्तों, कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल हम बताएंगे। तो सारा संपूर्ण डिटेल हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे दोस्तों। देखिए बेसिकली मैं ये आपको बता देना चाहता हूँ कि काफ़ी सारे छात्रों को भी ये नहीं पता है कि AOC जो है वो वैकेंसी दोस्तों आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स ये अग्निवीर के तहत आता है या फिर परमानेंट जॉब है। तो दोस्तों मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये परमानेंट जॉब है, ये अग्निवीर के तहत नहीं आता है दोस्तों। और दूसरी चीज, इसका मेन काम रहता है बम बारूद का रख रखाव करना, उसको किस प्रकार से बनाया जाता है दोस्तों, इस प्रकार किस प्रकार से उसको अच्छे तरीके से सेफली रखा जाता है, ये सब उनका काम होता है दोस्तों, ठीक है ना। तो दोस्तों समय समय पर इसकी वैकेंसी जो है वो आया करती है। तो इस बार जो है अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है दोस्तों, तो मुझे लगा कि एक वीडियो बना करके आपको अपडेट दे देता हूँ। और दोस्तों ये जो विभाग है वो भारत सरकार के सुरक्षा दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, क्योंकि ये रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। तो दोस्तों सारा ए टू जेड जानकारी हम आपको देंगे। उससे पहले अगर वीडियो पे आप लोग नए हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों इसी प्रकार के वीडियो जो है हम इस चैनल के माध्यम से बनाते हैं और आपको गवर्नमेंट जॉब या फिर प्राइवेट जॉब के बारे में अपडेट देते रहते हैं। तो दोस्तों आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं दोस्तों, देखिए पोस्ट की अगर हम लोग बात करेंगे तो दो पोस्ट पे ये वैकेंसी आई है, ट्रेड्समैन जिसमें कि बारह सौ उनचास पोस्ट है दोस्तों, और फायरमैन की अगर हम लोग बात करेंगे तो दो सौ चौवालीस पोस्ट है, ठीक है ना। देखिए ट्रेड्समैन में बेसिकली कौन कौन से पोस्ट होते हैं आप लोग को मालूम होगा दोस्तों, जैसे माली हो गया, कुक हो गया, मोची हो गया, नाई हो गया, धोबी, सफाई कर्मी, है ना, रसोईया, इस प्रकार से रिलेटेड जो है दोस्तों इसमें पोस्ट होता है, है ना, ट्रेड्समैन में। और फायरमैन की अगर हम लोग बात करेंगे तो आप लोग को फायरमैन के बारे में तो बताने की जरूरत है नहीं, फायरमैन के बारे में आप लोग को पता ही होगा दोस्तों। जहाँ पे आग वगैरह लगता है तो ये लोग जाते हैं वहाँ आग बुझाते हैं दोस्तों, जो दमकल कर्मचारी होते हैं, है ना, उससे रिलेटेड जो है वो आ, काम रहता है दोस्तों, ठीक है ना। देखिए अप्लाई डेट की बात करेंगे तो इसका जो ऑनलाइन आवेदन होगा दोस्तों वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में बहुत ही जल्द दोस्तों देखने को आपको मिलेगा, ठीक है ना। जैसे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आ, इसका न्यूज़ आएगा दोस्तों वैसे मैं आपको अपडेट कर दूंगा और बता दूंगा कि कब से इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा। ये मान करके चलिए कि जनवरी के अंत में इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना, क्योंकि अभी अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है दोस्तों। इससे ये पता चलता है कि इसका जो है फुल नोटिफिकेशन भी आ जाएगा और बहुत ही जल्द आपका जो है आवेदन भी स्टार्ट हो जाएगा। और जो आवेदन जो चलता है दोस्तों वो 21 दिन तक चलता है, ठीक है ना, 21 दिन तक इसका आवेदन चलता है दोस्तों। तो आपको कोशिश करना है कि पहले ही फॉर्म को फिल कर लिया जाए, नहीं तो बाद में सर्वर का इशू भी होता है दोस्तों, काफ़ी दिक्कतें होती हैं। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं, एज देख लेते हैं दोस्तों। ये देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। काफ़ी सारे छात्र मुझसे पूछते हैं कि सर एज में काफ़ी दिक्कतें होती हैं, तो एज को आप लोग अच्छे से प्रॉपरली समझा कीजिए जिससे कि आप लोग को दिक्कत ना हो, ठीक है ना। तो 18 से 25 साल तक का एज यहाँ पे मांगा जा रहा है दोस्तों। और ये एज काउंट कब से होगा, देखिए जिस तारीख से आवेदन स्टार्ट होंगे दोस्तों उसी तारीख से जो है इसका एज काउंट किया जाएगा। उसके तहत मिनिमम एज 18 साल आपका होना चाहिए और मैक्सिमम 25 साल होना चाहिए। एज में छूट भी मिल रहा है दोस्तों। ओबीसी के जो कैंडिडेट है उनको तीन साल का छूट मिल रहा है और एस सी के कैंडिडेट को पाँच साल का छूट मिल रहा है दोस्तों। यानी कि जो ओबीसी के कैंडिडेट हैं वो अट्ठाईस साल तक इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और एस सी के कैंडिडेट जो हैं वो तीस साल तक इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। मुझे नहीं लगता दोस्तों कि अब एज में किसी भी प्रकार को किसी को कोई समस्या होगी, ठीक है ना। पर्याप्त मात्रा में यहाँ पे एज दे रखा है दोस्तों। क्वालिफिकेशन की बात करेंगे दोस्तों तो केवल टेंथ पास पे, ज़्यादा देखिए यहाँ पे क्वालिफिकेशन बिल्कुल नहीं मांगा जा रहा है। टेंथ पास पे ये वैकेंसी आई है दोस्तों, तो बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर है, आप लोग इस फॉर्म को जरूर फिल कीजिएगा दोस्तों। अगर देखिए अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा फिजिकल एलिजिबिलिटी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा फिजिकल एलिजिबिलिटी जो है दोस्तों, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, ये थोड़ा सा कठिन माना जाता है क्योंकि आर्मी की भर्ती है दोस्तों, है ना। तो इस वजह से अभी आप लोग फिजिकल देख लीजिएगा। अगर आप लोग की हाइट उतना हो तो आप लोग जरूर इस फॉर्म को फिल कीजिएगा, ठीक है। आइए अब जानते हैं दोस्तों कैटेगरी वाइज पोस्ट के बारे में कि किस कैटेगरी में टोटल कितनी सीटें आई हैं दोस्तों। तो देखिए ट्रेड्समैन की अगर हम लोग बात करेंगे तो जनरल कैंडिडेट के लिए 508 सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस में 124 सीटें हैं, ओबीसी में तीन सौ सैंतीस सीटें हैं, एससी में एक सौ सत्तासी सीटें हैं और एसटी में तिरानवे सीटें हैं दोस्तों, ठीक है ना। ये मैं ट्रेड्समैन का बताया हूँ, ठीक है ना। ट्रेड्समैन के अंतर्गत कौन कौन से पोस्ट आते हैं वो मैंने आपको बता दिया दोस्तों। और उसके बाद फायरमैन की अगर मैं बात करूंगा तो जनरल कैंडिडेट में दो सौ बाईस सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे तो चौवन सीटें हैं, ओबीसी में एक सौ सैंतालीस, एससी में इक्यासी, एसटी में चालीस सीटें हैं दोस्तों। टोटल काउंट करेंगे हम लोग दोस्तों तो सत्रह सौ तिरानवे पोस्ट पे ये वैकेंसी आई है, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर हो गया दोस्तों। आइए अब आगे बढ़ते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस देख लेते हैं दोस्तों कि भर्ती का प्रक्रिया क्या होगा। देखिए दोस्तों इससे पहले मैं आपको ये भी बताऊंगा कि स्टेट वाइज सीट कितनी है, यानी कि किस किस स्टेट में कितनी सीटें हैं दोस्तों। मैं सारा सब कुछ अभी आपको बताऊंगा, फिजिकल एलिजिबिलिटी के बारे में भी बताऊंगा दोस्तों। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, बस आप लोग वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा, ठीक है ना। आइए अब आगे बढ़ते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की तरफ। तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा दोस्तों, उसके बाद पीईटी और पीएसटी होगा, यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा दोस्तों, जिसमें हाइट वाइट वगैरह मेजर किया जाएगा, चेस्ट मेजर किया जाएगा, रनिंग वगैरह होगा। कितना होगा अभी वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद मेडिकल होगा दोस्तों, और क्योंकि देखिए ये आर्मी की वैकेंसी है दोस्तों तो इसमें मेडिकल ठीक ठाक होता है, मतलब अच्छे लेवल पे होता है, अच्छे तरीके से मेजर किया जाता है दोस्तों, देखा जाता है सब कुछ मेडिकल में, कहीं आप अनफिट तो नहीं है। अगर अनफिट है तो वहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत आएगी आप लोग को दोस्तों, तो मेडिकल अच्छे तरीके से वहाँ पे जांच होती है। अंत में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अगर सब कुछ सही पाया जाता है तो फाइनली आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। अब आइए अब आगे चलते हैं दोस्तों फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की तरफ। देख लेते हैं कि हाइट कितना मांगा जा रहा है, चेस्ट वगैरह कितना होना चाहिए। तो अलग अलग पोस्ट के लिए मैंने यहाँ पे लिखा गया है दोस्तों। देखिए फायरमैन और ट्रेड्समैन के लिए लगभग दोनों का सेम ही है। तो हाइट कितना होना चाहिए, तो मेल कैंडिडेट का मैं बता रहा हूँ दोस्तों कि एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर का अगर हाइट है तो आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हो।
दूसरी बात, चेस्ट की बात करेंगे तो इक्यासी सेंटीमीटर मिनिमम होना चाहिए और उसको फुलाने पर पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए, यानी कि छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए, तब आप लोग फॉर्म को फिल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और वेट यानी कि वजन की बात करेंगे तो कम से कम पचास केजी से ऊपर आपका वजन होना चाहिए, उससे अगर कम है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, पचास केजी से ऊपर का वजन आपका होना चाहिए, ठीक है ना। फायरमैन और ट्रेड्समैन में दोनों जो है वो पीएसटी एक ही लगेगा, यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट दोनों में एक ही होगा, है ना, अलग अलग नहीं होगा। उसके बाद आइए अब चलते हैं दोस्तों स्टेट वाइज सीट की तरफ कि आ, किस राज्य में कितनी सीटें आई हैं। बेसिकली ये हम लोग जान लेते हैं दोस्तों, क्योंकि काफ़ी सारे छात्रों को दिक्कत होती है ना कि उन्हें लगता है कि कौन से राज्य में कितनी सीटें हैं यही नहीं मालूम है। तो यहाँ पे मैंने ये भी डिटेल से लिख रखा है दोस्तों, ताकि आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत ना हो। देखिए उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड की अगर हम लोग बात करेंगे तो ट्रेड्समैन में छाछठ सीटें आई हैं और फायरमैन की बात करेंगे तो उनतालीस सीटें हैं। वहीं पर दिल्ली, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा की बात करेंगे दोस्तों तो ट्रेड्समैन में 430 सीटें हैं और फायरमैन की बात करेंगे तो इकहत्तर सीटें हैं दोस्तों। झारखंड, सिक्किम और वेस्ट बंगाल की बात करेंगे तो ट्रेड्समैन में तिरसठ सीटें हैं और फायरमैन में छियालीस सीटें हैं यहाँ पे। राजस्थान की बात करेंगे, गुजरात और राजस्थान, इनमें क्या है, ट्रेड्समैन में एक सौ चौंसठ सीटें हैं और फायरमैन में 89 यानी कि नवासी सीट यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, तेलंगाना की अगर हम लोग बात करेंगे तो जो ट्रेड्समैन है उसमें 206 सीटें हैं और फायरमैन में 111 सीटें यहाँ पे दे रखा है। असम की बात करेंगे, उसके अलावा अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड की बात करेंगे दोस्तों तो ट्रेड्समैन में एक सौ उनतालीस सीटें हैं और फायरमैन में 69 सीटें हैं। उसके अलावा लास्ट में हम लोग बात कर लेते हैं जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख की, तो ट्रेड्समैन में एक सौ इक्यासी सीटें हैं और जो फायरमैन है दोस्तों उसमें 119 सीटें हैं। तो दोस्तों टोटल सीट की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये सत्रह सौ तिरानवे सीट है दोस्तों। अलग अलग स्टेट में कितनी सीटें हैं मैंने वो भी आपको बता दिया है। आप लोग जहां से अप्लाई करना चाहते हो आप लोग वहां से अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। लेकिन इसमें थोड़ा सा जो कठिन होता है दोस्तों वो फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट माना जाता है, ठीक है ना, क्योंकि फिजिकल इसमें क्योंकि आर्मी की वैकेंसी है इस वजह से थोड़ा सा अगर जिनका रनिंग जो है वो तेज हो दोस्तों, जिनका फिजिकल अच्छा है दोस्तों, तो ये मान के चलिए कि उनका ज़्यादा चांसेस बनता है कि वो क्वालिफाई कर पाएंगे और उनका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए मैं वो भी बता देता हूं दोस्तों कि फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट में क्या मांगा जा रहा है, ठीक है ना। देखिए फिजिकल में सबसे पहले यह है कि फायरमैन की मैं बात कर रहा हूँ तो छः मिनट के अंदर आपको 1600 मीटर रेस को पूरा करना है। तो अगर आप लोग अभी से प्रैक्टिस करोगे तो वो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि अगर एका एक आप लोग दौड़ोगे तो उसमें काफ़ी दिक्कतें होती हैं, लोग नहीं कर पाते हैं। लेकिन अगर प्रैक्टिस आपकी है तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उसके बाद साढ़े तिरसठ के जी का वजन, यानी कि साढ़े तिरसठ के जी के वजन के आदमी को अपने कंधे पे ले करके और आपको दौड़ना होगा दोस्तों एक सौ तिरासी मीटर, वो भी छियानवे सेकंड में। तो ये थोड़ा सा टफ होता है दोस्तों। अगर ये चीज़ में अगर आप क्वालिफाई कर जाएंगे तो उसके बाद मुझे नहीं लगता दोस्तों कि आपको किसी भी प्रकार की आगे दिक्कत होगी, ठीक है ना, क्योंकि सबसे टफ यही माना जाता है। साढ़े तिरसठ के जी वजन के इंसान को अपने कंधे पे ले करके आपको एक सौ तिरासी मीटर दौड़ना होगा दोस्तों, वो भी छियानवे सेकेंड में। ये चीज़ है, ठीक है ना। उसके बाद आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
2.5 मीटर यानी कि ढाई मीटर डिच लैंडिंग। अब डिच लैंडिंग क्या होता है, तो फायरमैन को आप लोग देखते होंगे दोस्तों, तो उनका मेनली काम क्या होता है, जहाँ पे आग लगता है तो उनको वो बुझाने के लिए आते हैं। तो कोई आदमी अगर फंसा हुआ हो, है ना, तो उसको लेकर के जो है बाहर निकलना होता है। तो डिच लैंडिंग का मतलब बेसिकली ये होता है कि कोई हाइट से अगर वो आ, कोई कूद रहा हो दोस्तों तो अपने पैर वहीं जमा ले, है ना, वो हाइट से कूदने में सक्षम हो, ये नहीं कि कूदे तो हाथ पैर टूट गया तो उस तरह नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। हाथ पैर अपने जमा ले, डिच लैंडिंग का मतलब वो होता है। उसके उसके बाद दोस्तों अंत में है climbing three metre. Climbing three metre का मतलब ये होता है दोस्तों कि रस्सी के सहारे आपको ऊंची ऊंची मंजिलों पे चढ़ने की क्षमता आपके पास होना चाहिए दोस्तों। तो ये सब बेसिकली फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में है। तो ये चीज़ अगर क्वालिफिकेशन आपके पास है दोस्तों तो आ, मुझे नहीं लगता कि किसी प्रकार की कोई दिक्कत होगी। आ, बस बेसिकली ये है कि रिटन टेस्ट आपको जो है वो क्वालिफाई करना होगा। अब आइए दोस्तों सबसे मेन हम लोग जान लेते हैं कि सिलेबस यानी कि कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ना, ये बहुत ज़्यादा जरूरी है दोस्तों। और देखिए यहाँ पे बेसिकली जो छात्र होते हैं दोस्तों डिस्क्वालीफाई कहाँ होते हैं मैं ये भी बता देता हूँ। मेनली डिस्क्वालीफाई दोस्तों फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में ही होते हैं दोस्तों, यानी कि पेट में ही होते हैं, क्योंकि थोड़ा सा कठिन माना जाता है दोस्तों। कठिन नहीं है लेकिन अगर आप लोग प्रैक्टिस करोगे तो उतना भी ज़्यादा कठिन नहीं है दोस्तों, क्योंकि काफ़ी सारे छात्र इनको क्वालिफाई भी करते हैं। तो वो क्वालिफाई कैसे, वो दोस्तों प्रैक्टिस किए होते हैं, इस वजह से वो क्वालिफाई कर दिए हैं। आइए दोस्तों अब सिलेबस की बात कर लेते हैं कि किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 यानी कि 150 होंगे, 150 मार्क्स का होगा, यानी कि जो एक क्वेश्चन होगा वो आपका एक नंबर का होगा, ठीक है। वहीं पे आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा और कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है दोस्तों। निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसका मतलब ये है कि आपको नंबर इंक्रीज करने के लिए तुक्का भी लगाना पड़े तो आप लोग लगा दीजिएगा दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। जहां फिफ्टी फिफ्टी लगे तो आंख बंद करके जय माता दी जय बजरंगबली कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। गलत भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि नो निगेटिव मार्किंग है ना, यहाँ नंबर कटने वाले आपके नहीं है। और अगर सही हो जाएगा तो आपके नंबर जो है वो इंक्रीमेंट हो जाएंगे, तो ये आपका बेनिफिट होगा यहाँ पे। दोस्तों अगर सब्जेक्ट की बात कर लें तो रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस से 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों, मैथमेटिक्स से 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस की अगर बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो ये वाला जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। उसके अलावा स्पेशल टॉपिक की अगर हम लोग बात करेंगे तो वहाँ से 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब स्पेशल टॉपिक क्या होता है, आप जिस पोस्ट के लिए फॉर्म को फिल कर रहे हो, आवेदन कर रहे हो दोस्तों, उससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे आप अगर फायरमैन के लिए फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो तो फायरमैन से रिलेटेड आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। उसके अलावा अगर आप ट्रेड्समैन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उससे रिलेटेड, उससे संबंधित आपका क्वेश्चन होगा दोस्तों, वही स्पेशल टॉपिक का होता है, ठीक है ना। और 50 क्वेश्चन होंगे दोस्तों, देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 होंगे। तो ये जो इंग्लिश, जनरल अवेयरनेस और स्पेशल टॉपिक, इस पर मेन फोकस आपका रखना है दोस्तों, ठीक है ना। अगर यहाँ से अच्छे नंबर अगर आप लोग ले आते हो दोस्तों, क्योंकि देखिए बताया जाता है कि केवल पैंतीस से चालीस परसेंट पैंतीस से चालीस परसेंट जो है वो नंबर अगर लाते हैं तो आप लोग क्वालिफाई करेंगे, लेकिन ये केवल क्वालिफाइंग नेचर है दोस्तों, ठीक है ना। अगर आपको मेरिट में आना है तो आपको अच्छा करना पड़ेगा। अच्छा करने का मतलब जैसे कि आपको समझ लीजिए कि एटलीस्ट सेवेंटी प्लस परसेंट नंबर आपको लाना ही पड़ेगा। सत्तर प्लस परसेंट अगर नंबर आप लोग लाएंगे तब जा करके आप लोग रिटर्न एग्जाम में क्वालिफाई कर पाएंगे दोस्तों, क्योंकि आप लोग को मालूम है कि कंपटीशन किस हद तक है, ठीक ना। और देखिए दोस्तों 2023 का जो साल है वो भर्तियों का साल है, क्योंकि 2024 में लोकसभा चुनाव है, तो इस साल अगर आप लोग नौकरी ले लेते हो तो बहुत अच्छा रहेगा, नहीं तो आगे चल के काफ़ी दिक्कतें आएंगी दोस्तों। मैं देखिए जो भी वैकेंसी आती है दोस्तों गवर्नमेंट जॉब का, मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ, ठीक है ना, जिससे कि आप लोगों को आसानी हो और चीज़ों का पता चले कि हाँ कौन सी वैकेंसी आई है। और उस पर मैं डिटेल से वीडियो बनाता हूँ दोस्तों कि।